आज हम आपके लिए लेकर आये हैं पुश्प के द्वारा आसान वशिकरण मंत्र जी हाँ दोस्तों इस मंत्र को 108 बार जाब करने से किसी भी पुश्प को अभि मंत्रित करके आप किसी भी इस्तरी पर फेकेंगे तो वो आप पर मोहित हो जाएगी इस मंत्र को एक बार अच्छे से सुन ले और उसके बाद आपको इसका जाब करना है तो दोस्तों मंत्र जाब के लिए स्फटिक मनी की माला का प्रयोग करें चमेली के पुष्प का प्रयोग करने से इस्तरी तुरंत आपके वश में हो जाएगी पुष्प को अभी मंत्रित से पहले गंगा जल से शुद्ध कर लें 41 दिनों तक लगातार जाब के बाद ही मंत्र सिद्ध होगा और फूल को अभी मंत्रित करते समय आपको कोई देखे न इस बात का विशेश ध्यान रखें वशी करन विफल हो जाएगा नहीं तो इस तरी पर पुष्प फेकते समय आप लाल रंग के वस्तर पहने इस मंत्र का बुधवार को प्रयोग करने से इस तरी तुरंत आपके वश में हो जाती है अगर ये उपाए या टोटका आप नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों आप कॉल करें हमारे गुरू जी को गुरू जी का नंबर आपको विडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप जिस भी व्यक्ति पर ये उपाए करवाना जाते हैं ये उपाए आप हमारे गुरू जी से करवा सकते हैं तो दोस्तों इस तरह का वशीकरण उपाए करवाने के लिए तुरंत कॉल करें या फिर वाटसप करें और गुरू जी के नंबर पर आप कॉल भी कर सकते हैं तुरंत कॉल करें या वाटसप करें राज योगी जी को और अपनी सभी समस्याओं का समाधान पाएं